फ्री में सब्सक्राइब किजिए आपकी अपनी चैनल स्टड़ी कॉर्णर को और इस बेल आइकन को दबाईए सबसे तेज ट्रिकी वीडियो अपडेट के लिए हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू स्टड़ी कॉर्णर आपका स्टड़ी कॉर्णर में स्वागत है मैं हूँ चंदन और आज इस टॉपिक में बताएंगे कि कौन सी हवा गर्म होती है और कौन सी हवा ठंड प्रक्रती के होती है और इसलिए मैंने इस टॉपिक का नाम दिया है अस्थानिये गर्म तथा सीतल हवाएं अच्छा लगे तो ज़रू लाइक किजिएगा तो अचली बिनादरी के सुरू करते हैं फ्रेंड मैं बतादू कि टॉटल हवा जो है या तो गर्म होगा या फिर ठंड ऐसा करते हैं कि वर्ड परते हैं वर्ड से अगर ऐसा फिल हो कि यह बहुत ही अच्छा चीज़ है तो मैं उसे कहूंगा ठंड हवा और यदि फिल हो कि नहीं यह बहुत गलत चीज़ है बुरा है तो मैं कहूंगा इसे गर्म होगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं सबसे पहला वर्ड है चीनुक चीनुक में पहला दो अक्षर लिखा हुआ है चीनु यदि मैं किसी से कुछ भी चीनुक तो सामने वाले को बुरा लगेगा बुरा लगेगा तो इसका मतलब होगी है कि यह हवा गर्म हवा है इसके बाद है हर मटन हर मटन में वर्ड लगा होगा मटन मटन का मतलब होता बकड़े का मांस बकड़े का मांस के लिए बकड़े को मारना होता होगा तो ये भी गलत बात है इसलिए ये हवा भी गर्म हवा होगी इसके बाद है विली वाव विली वाव यानि कि होगे बिली को हम लोग वाव कह रहे हैं कहने के मतलग कि बिली की तारिफ एक पसू का तारिख करना किसी भी एंगल से गलत नहीं है यानि कि यह हो जाएगा थंडी हवा ठीक इसके बाद सिराको सिराको को अगर देखा जा ठीक से तो यह लिख हवा C-A-S-E-E-R-O-K-O यानि कि किसी को रोकना अगर किसी को देखने से रोके तो ये तो गलत बात है इसलिए सिराको हवा क्या हो जाएगा गर्म हवा इसके बाद है ब्लैक रोलर ब्लैक रोलर में आपको जो कलर दिख रहा ब्लैक ये बिरोध के लिए होता है जो कि शही नहीं है इसलिए ये हो जाएगा गर्म हवा इसके बाद है बोरा और बोरा का यूज हम लोग करते हैं शमान रखने के लिए और समान रखने वाला कोई भी चीज बुरा कैसे हो सकता है फ़ला तो ये थंडी हवा कहलाएगा इसके बाद है mistral और wise ये दोनों सब्द परने से फिलोरा mister और wise का और इन्हें कहा जाता है cool man cool voice तो ये बिल्कुल clear है आगे परते हैं next है brick filter brick filter में brick का मतलब हो गया eat और filter याने की cricket ground में जो filling करते हैं यदि filter के उपर brick फेका जाए तो ये बहुत ही गलत बात है और इसलिए ये brick filter हवा जो है गर्मावा होगी next है बुरान और बुरान को एक और तरीके से परसकते हैं वह है बुरा नो यानि की बुरा नो बुलना बुरा नो सुनना बुरा नो कहना ये जो है ये बिल्कुल cool आइडिया है और इसलिए बुरान हवा cool हवा होगी इसके बाद है आयाला और ट्रे मॉंटेन चलिए आयाला को कर देते हैं पयाला यानि की प्याला और यहाँ पे ट्रे मॉंटेन में लगा हुआ ट्रे तो ये अब समझे कि प्याला यानि की टी यानि की चाय चाय को लाया जाता कि इसमें ट्रे में और ये बिल्कुल संबंदी प्रेंप और आयाला होगा, नेक्षट है सुक होवे, शुक होवे वर्ड बिलकुल क्लिर है क्योंकि ऐसा लग रहा है जैसे कहरे हूँ कि कोई ब्यक्ती सुक खोवे और जब सुक खोवे तो यह अच्छा बात कैसे होवे इसलिए यह हवा गर्म हावा होगा नेक्स्ट है पैम्प्रो, पैम्प्रो में सब्द लिखा हुआ पैम्प यानि की पम्प, पम्प सम्दित है पानी से यानि की ठंडा हवा होगा, पानी तो ठंडा ही होता है, इसके बाद बाग्यों, बाग्यों कहने से लग रहा है जैसे कह रहे हो बागी, बागी जो की बदा लेते है गुस्से मिरते यह बिल्कुल अच्छा बात नहीं है तो यह होगा गर्म हावा फ्री जन्व का फिलिंग आ रहा है फ्री जिसे जो की ठंडा से सम्मदित है तो बिल्कुल क्लियर है नेक्स्ट है Northern नॉर्दर को समझ तक है Northern यानि प्रिथ्वि का उत्तरी भाग Northern भाग बिल्कुल थंडा भाग है यह सभी जानते हैं तो यह वैसे ही याद रहेगा नेक्स्ट है लू और इसे सभी जानते हैं यह गर्म हावा है अगला है नौटी जिसका मतलब होता है नटकट और यह फेलिंग बच्चों से सम्मंदित है अब सभी जानते हैं कि सिर्किस नवगान भी बच्पन में नौटी थे नटकट थे तो इसलिए यह बिल्कुल गलत नही है अच्छा है नौटी कूल हावा है नेक्स्ट है सोले नौ सब्द से ऐसा परतित हो रहा है जैसे कोई आपका सुपजिन्ता कह रहे हो कि भाई बहुत ठक गए हो अब सोले यानिकी वो फट से बोल रहा है नौ सोले नौ अब नहीं शोएगा तो उसका तमित खराब होगा त पॉनेंटी से फिलिंग आ रहा पानी का, पानी बिल्कुल ठंडा होता है, तो ये हवा भी ठंड होगा, आगे है पैप गयो, पैप गयो से प्रतित हो रहा है पाप गयो, यानि किसी के अंदर से पाप चला जाए, तो ये बहुत अच्छी बात है, और अब वो अच्छा काम करे ताकि पूने कम आए, तो पाप गयो, हवा जो है, कूल हवा होगा, आगे है फान, फान जो की फिलिंग है साप के फान से, यदि साप फान फैला के बैठ जाया, तो सबको डर लगता ही है, और डर जो है ये शब्द गर्म को बोध कराएगा, क्योंकि एक डर होता है, और एक निडरता होता है, तो निडरता कहने काई ठंडी के लिए, और डर जो है गर्म के लिए, बिल्कुल याद रहेगा, आगे है सामल, शामून और सीमूम हवा, तिनों हवा में आपको सिमलर कुछ दिख रहा होगा, तो वह है साम, शामू, शीमू, यानि साम सब्द का फिलिंग जा रहा है, और हम सबी जानते हैं कि सुबह का उल्टा साम होता है, सुबह की ठंडी हवा, और साम की गर्म हवा, इसलिए सामल हवा कहें, या फिस सीमून हवा कहें, या फिस सामून हवा, या फिस सामून हवा, इसा भी गर्म हवा होगी, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, ने विली विली एक पालतू पसू है और यहां चुहे पकरती है दही मिल जाए तो दही खा जाएगी दूद मिल जाए तो दूद मिल जाए तो दूद मिल जाए तो दूद मिल जाए तो मिल जाए तो अर यह सब काम सिर्फ अपने पेट भरने के लिए करती है इसके अलावा किसी का once कोई नुकसान भी नहीं करती तो भी मैं बतादू कि Billy बहुत ही cool पसू है तो इसलिए Billy Billy cool हवा है वैसे भी इसके पहले विली वाओ आ चुका है जिसके मैंने का था भी जिसकी बिली के तारीफ में वाओ कहना cool idea इसलिए यह भी cool था आगे मरते हैं अब है सिष्टान सिष्टान में वर्ड लगवा सिष्ट किसी के साथ भी सिष्ट वेवार करना यानि कि अच्छा वेवार करना बहुत ही अच्छी वात है और अच्छी वात है इसलिए सिष्टान हवा कूल हवा होगा आगे है बर्गस बर्गस को करते हैं बर्गर बर्गर यदि आप खाये होंगे तो आप जानते हैं कि यह गर्म में ही अच्छा लगता है ठंडा हो जाए तो बेकार लगेगा तो बर्गस गर्म में अच्छा लगता है इसलिए बर्गस हवा गर्म हवा लास्ट पॉइंट है, केप डॉक्टर, यहाँ पे जो डॉक्टर वर्ड है, इन्हें आप जानते हैं, मरिजों का इलाज करने के लिए, उन्हें रोक से मुट्द करने के लिए, ति यह बिल्कुल कहां से गलत हो सकता है, इसलिए मैं कहूंगा, कि केप डॉक्टर हवा जो है, दोस्ते ऐसे करके और भी हवा होंगे मैं चाहूंगा कि आप ऐसे ही कुछ सोच के अच्छा बूरा में गलत सही में करके आप ठंडा गरम सोच जरूर लें बिल्कुल याद रहेगा कब भी नहीं भूलेगा मेरा ये दावा है बता दूँग आपको ये कुल 30 प्लस पॉइंट् अपने ट्रिक के ज़़िए आपको याद करने के प्रयास किये ये सभी पॉइंट्स पीडिये फाइल में मिल जाएंगे और पीडिये फाइल पर लिंक मैंने डिस्क्रिप्सं में डाल दिया है वहां से आप डाउनोड करने में दिक्कत हो तो कमेंट में जरूर पधार है वह हमारे चैनल पे एक नए अपडेट को लेकर या अपडेट है सब्सक्राइब के बगल में स्पॉंसर बटन का होना ये स्पॉंसर बटन आप सभी के लिए है इस स्पॉंसर बटन को क्लिक करके यदि आप हमें 159 रूपीज पे करते हैं तो आप बन जाएंगे हमारे खास सब् करते हैं शाथी मैंने एक और बात कही है कि यदि आप स्पॉंसर करते हैं तो आपका नाम मैं हर वीडियो के एंड में सो करूँगा जब से आप स्पॉंसर करेंगे जब यदि आप सोच रहे हैं कि चंदन सर का जो study corner channel है अब free channel नहीं रहा, अब हमें sponsor करके पैसा pay करना पड़ेगा, यह बिल्कुल ऐसा नहीं है, यह sponsor बटन आप समझे कि बिल्कुल उस मंदिर के बाहर दान पेटी की तरह है, आप चाहें तो दान कीजिए, नहीं मन करें तो मत कीज यह बिल्कुल हमारे वीडियो पहले free था, free है और हमेशा free रहेगा आपके लिए हमेशा की तरह, बस यह कुछ खास है, YouTube है, YouTube कुछ ना कुछ अपडेट करते रहता है, तो मैंने सोच आपको बता दू, यह आपको अभी भी दिक्कत हुए sponsor button को लेकर की, यह क्या है, समझनी आ रहा है, कैसे करें, तो इसके लिए बहुत सरे YouTube पे वीडियो मिल जाएंगे, वहाँ से सर्च कीजी, what is the sponsor button, और आपको वहाँ से सब कुछ जनकारी मिल जाएगी, तो इस तरह से आज मैंने, यह कुछ खास points थे, इनको मैंने याद कराया, और साथ में जो अपडेट था, और इसको लेकर बहुत सारे हमारे subscriber में, confusion था, मैंने सब को clear करने की कोशिश की, उमीद करता हूँ, आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, यदि ऐसा है, तो please like कर दीजिए, यदि अपने subscribe नहीं के तो subscribe कीजिए, और दोस्तों को जरूर share कीजिए, एकदम जरूर share कीजिए सबसे main point यह है, share कीजिए ताकि सब ही को फायदा हो सकें, तो हम मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए, जहिंद बंदे मातरम आपका दिन सुभो